हेलो एवरिवेन आज में बहुत ही टेस्टी डाल बनाने वाले हो हरी मटर की डाल तो मटर मैंने छील के पहले ही रख लिया है और इसका पेश्ट बनाएंगे अद्रक लैसुन मिर्च और प्याज का और यह गरम मसाला भी उसी में डालेंगे इसके पेश्ट से डाल बहुत ही बनती है तो मटर मैंने पीस लिया है मटर को दरबरा सा पीस ना है अब इसको करेंगे हम फ्राई तो तेल गरम था अब उसमें डाल दिया इसको पांच उन्मेट लगेगा फ्राई होने में जब तक यह ड्राई नहीं होगा तब तक आप फ्राई करते रहेंगा वैसे पांच इस दाल में अब इसके बाद हम प्याज डालेंगे एक बड़ी साइस की प्याज लीजेगा चोटा-चोटा कट कर दीजेगा अब अच्छी तरह से एक बार इसको चला देंगे और यह दाल बहुत ही टेस्टी लगती है छोला तो भूलेंगे नहीं मगर छोली की जैसी पूरी दाल लगती है थोड़ा सा गरम मसाला पीस के डालेगा और खड़ा मसाला भी डालेगा यह देखिए मैंने पेस्ट बना के रख लिया था उसका जो भी पहले बताया था अद्रक, लैसुन, मेज, चिप्याज और गरम मसाला उसका पेस्ट डाल देंगे और चला देंगे एक बार अब इसके बाद हम डालेंगे रिगुरल मसाला धनिया पॉडर, हल्दी पॉडर मि करेंगे जिससे थोड़ा चट पटा हो जाए और टेस्ट और अच्छा सा हो जाए तो उसको भी एक बार चला देंगे और देखिए अब मसाला हमारा रेडी होने माला है तो इसमें एक टमाटर की प्यूरी डालेंगे ज्यादा टमाटर नहीं लेना है जिस तरह जैसे डाला बना रहे हूं मैं चार-पांच लोग के लिए डाल बना रहे हूं तो मैंने एक टमाटर की प्यूरी डाल दिया स्वादानुसा नमक डाल दिया अब सबको एक बार अच्छी तरह से चला देंगे और पांच मिनट मीडियम फ्लेम पे गैस करके छोड़ देंगे जिससे हमारा मसाला अच्छी तरह से पख जाए और देखिए हमारा मसाला कितना अच्छी तरह से पख गया और कलर भी बहुत अच्छा आ गया है अब एक बार हुसको छला देंगे अब इसमें हम डालेंगे जो मतर फ्राई करके रखे थे थोड़ा थोड़ा करके डाल देंगे और सबको एक बार अच्छी तरह से मिला देंगे और मिलाने के बाद पांच मिनट इसको आपको ऐसी पका लेना है जिसमें ये मसाले में अच्छी तरह से पक जाए तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है मीन क्या होता है कि हम जो धीरे धीरे स्टेप बाई स्टेप बनाते हैं उसी से टेस्ट अच्छा आता है खाने का तब इसमें पानी डाल देंगे और दो सीटी लगाएंगे जटपट बनके रेडी हो जाती सीटी लगाने के ज़रूरत नहीं पड़ेगी बस दो सीटी में दाल रेडी हो जाती है और देखिए दो सीटी हमारी लग भी गई है अब चलिए खोल के देखते हैं देखिए दाल हमारी पक के रेडी हो गई है अब इसको एक बाउल में निकाल लेते हैं और धनिया डाल के आपको सर्व करते हैं देखिए दाल हमारी कितनी टेस्टी बनी road color भी बहुत अच्छा है इसको आप दाल डाल चावल के साथ रोटी साथ वैसे तो मैं दाल चावल केती मुझे दाल попार साथ बहुत अच्छा लगता Centers तो चलिए सर्व करते हैं दाल चावल के साथ दाल चावल और मिर्ची का अचारो प्याज इंजॉय करिए रेस्पी अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करीगा चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और फिर मिनते हैं नेक्स्ट रेस्पी के साथ तर तक के नमस्ते राधे राधे बाई बाई